इन कुछ वीडियो में आगे हम OUTPUT चेन को देखेंगे। ऑलरेडी हमने जो है INPUT चेन को देखा था फिल्टरिंग करके, फिर हमने फॉरवर्डिंग देखा था। अब हम OUTPUT चेन की तरफ कोई direction की तरफ फिल्टरिंग करके देखेंगे। हम OUTPUT direction को देखेंगे, फिर एक Owner Module होता है उसको देखेंगे। अब हमारी लैब वही है जो पिछली केसेस में हमने यूज़ की थी, बट एक बार फिर मैं रिमाइंड कर देता हूँ कि सी टू के अंदर जो हमारे दो यूज़र हैं, आनिया और नन्नू, एड्रेस एक सौ बानवे एक सौ अठारह जीरो पॉइंट टू, ये हमारी Firewall है, और ये एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट ग्यारह सिस्टम है क्लाइंट इलेवन, और ये एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट इकतीस सिस्टम है क्लाइंट इलेवन। अब हम जो OUTPUT कब हम यूज़ करते हैं, जब कुछ Traffic Firewall से जनरेट हो रहा है और जहाँ तो इधर जा रहा है, जहाँ इधर जा रहा है, जहाँ इधर जा रहा है, उसको हम कैसे कंट्रोल करेंगे? OUTPUT चेन को, OUTPUT direction को यूज़ करके कंट्रोल करेंगे। तो हम यहाँ पे तीन टास्क परफॉर्म करने वाले हैं। सबसे पहले पहले वाला टास्क देखते हैं कि क्या है। अब हमारी Firewall जो है उसके अंदर दो यूज़र हैं, एक विपिन यूज़र है, एक अनंत का यूज़र है। हम चाहते हैं कि विपिन यूज़र जो है वो SSH ना कर सके, मीन Firewall पे बैठ के ना तो वो सी टू को या क्लाइंट इलेवन को या क्लाइंट थर्टी वन को वो SSH ना कर सके। पर हम सारी जगह टेस्ट करके नहीं देखेंगे, हम सिर्फ सी टू पे टेस्ट करके देखेंगे करने दे रहा है कि नहीं दे रहा। तो बाकी बाद में देखते हैं कि बाकी टास्क में करना है। तो पहले टास्क पे अभी हम कंसंट्रेट करते हैं कि हम विपिन यूज़र को चाहते हैं कि वो ना कर सके। तो डायग्राम से हम मीन हम चाहते हैं कि यहाँ पे जो विपिन और अनंत का यूज़र है वो यहाँ से बैठ के इसको या इसको या इसको आ, क्या करे, SSH ना कर सके, रिमोटली मैनेज ना कर सके। तो उसको हम आ, क्योंकि आ, जो Traffic है वो Firewall से ओरिजिनेट हो रहा है तो बाहर जा रहा है, तो हम इसको किससे कंट्रोल करेंगे, OUTPUT से। तो OUTPUT चेन कब यूज़ करते हैं, जब Traffic Firewall से ओरिजिनेट होता है तब OUTPUT चेन यूज़ करनी है। तो अब हम Firewall पे जाके रूट यूज़र की तरह हम पहले लॉगिन होंगे, हम सेकंड टर्मिनल ओपन करके विपिन यूज़र की तरह लॉगिन कर लेंगे, थर्ड टर्मिनल ओपन करके हम क्या कर लेंगे, अनंत का यूज़र की तरह लॉगिन कर लेंगे। फिर आईडी कमांड चला के देखेंगे, आईडी से हमें पता लग जाएगा कि विपिन की आईडी क्या है। हमारे केस में जो उसकी आईडी है वो पाँच सौ है। अब हम सबसे पहले कोई Firewall रूल लगाने से पहले SSH करके देखेंगे। हम कहेंगे SSH एक सौ बानवे एक सौ अठारह जीरो टू पे चले जाना, क्योंकि सी टू सिस्टम पे एक आनिया यूज़र है तो हमें यूज़र भी स्पेसिफाई करना पड़ेगा। तो हम देखेंगे कि वो असेस दे रहा है। फिर हम कंट्रोल डी से बाहर निकल आएंगे, फिर अनंत का यूज़र पे जाके आईडी देखेंगे, इसकी पाँच सौ दस आईडी आपके केस में अलग हो सकती है। यहाँ से भी हम SSH एक सौ बानवे एक सौ अठारह जीरो टू को करके देखेंगे, और जब वो एज ए आनिया यूज़र तो हम देखेंगे कि ये भी वो करने दे रहा है। फिर हम लॉग आउट कर लेंगे।
अब हम चाहते हैं कि भी इसको ब्लॉक करना ना जाए, तो उसके लिए हमारे पास एक Owner Module होता है जो देखता है कि जब वो ट्रैफिक बाहर जा रहा है तो उस वो किस यूज़र की तरह जा रहा है। तो हमारा जो रूल होगा वो Firewall पे बैठ के क्या लिखेंगे, iptables minus A mean add कर दे, किस Direction में, OUTPUT में। अभी हम यहाँ पे टाइप ऑफ Firewall filter नहीं बता रहे हैं, तो बाय डिफ़ॉल्ट अगर हम नहीं लिखेंगे माइनस टी के साथ filter या कुछ भी नहीं लिखेंगे तो क्या होगा, बाय डिफ़ॉल्ट वो उसको filter Firewall कंसिडर करेगा। तो मॉड्यूल कौन सा यूज़ करेंगे, ऑनर, और कौन सी ऑप्शन देंगे, minus minus U I D owner five hundred, जिसकी ऑनर आई डी पाँच सौ है, वो पाँच सौ किसकी है, विपिन की है, तो ट्रैफिक को क्या कर दे, DROP कर दे। तो ये सारा रूल क्या करेगा, जो ट्रैफिक बाहर जा रहा है जो यूज़र आईडी पाँच सौ से, उसको क्या कर देगा, वो नहीं जाने देगा बाहर। आ, हम देखेंगे कि जो विपिन यूज़र अब SSH नहीं कर पाएगा बट अनंत का कर पाएगा। तो देखते हैं कि आ, लिस्ट करके देख लेंगे रूल ऐड करने के बाद कैसे लिस्ट करेंगे। iptables list output N के साथ, जहाँ iptable list अकेला OUTPUT के साथ। अब हम विपिन यूज़र की तरह SSH करके देखेंगे, हम देखेंगे कनेक्शन टाइम आउट आ रहा है, बट आनिया की तरह करने की कोशिश करेंगे तो वो क्या करने दे करने देगा हमें। तो बाद में हम क्या करेंगे, उसको डिलीट कर देंगे। पर एक चीज़ ध्यान रखना है आपने, आप विपिन यूज़र से पिंग कर सकोगे बाहर की तरफ, क्योंकि जब पिंग कमांड करते हैं उसके अंदर कोई यूज़र वाली इंफॉर्मेशन नहीं जाती है। इस चीज़ को हमने ध्यान रखना है।